तो दोस्तों, आज मैं रिसेंटली Netflix पर रिलीज हुई एक Korean horror मूवी को एक्सप्लेन करूंगा जिसका नाम है the 8th night. ये फिल्म एक बुद्धिस्ट लेजेंड डायमंड सूत्रा पर बेस्ड है। ये occult thriller, murder mystery, Buddhist philosophy and folklore का एक मिश्रण है। इस फिल्म के राइटर डायरेक्टर हैं Tae Hyung Kim. And to be honest ये फिल्म काफी ज्यादा नॉन लीनियर है। फर्स्ट टाइम इसे देखने पर आपको कुछ भी समझ में नहीं आता, इसलिए इस वीडियो में सब कुछ मैं अच्छे से एक्सप्लेन करने वाला हूँ। एंड दूसरा कि यहाँ पर जो नेम्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट हैं। इवन मुझे खुद काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूजन हुई है एंड मैं आपको यहाँ पर कंफ्यूज नहीं करना चाहता, इसलिए मैं यहाँ पर नेम्स को चेंज कर रहा हूँ जो कि आपको आसानी से समझ में आ जाएंगे। एंड पर्सनली मुझे नेम्स चेंज करना पसंद बिल्कुल भी नहीं है। And no disrespect to any country, अगर मैंने किसी के सेंटिमेंट्स को हर्ट किया है तो मैं माफ़ी चाहूँगा। एंड ये नेम चेंज बस इसलिए है कि आपको स्टोरी आसानी से समझ आ जाएगी। एंड अगर आप एक्सप्लेनेशन देखने के बाद में इस फिल्म को देखना चाहते हैं तो यहाँ पर मैं इनके ओरिजिनल नेम्स के साथ साथ में इनके चेंज किए हुए नेम्स को लिख दूंगा। और दोस्तों, मैंने हाल ही में डेड सेट नाम की एक ज़ॉम्बी थ्रिलर horror सीरीज देखी है जो कि काफी इंटरेस्टिंग है, तो जाकर जरूर चेकआउट कर लेना, link is in the description. तो चलिए अब बिना किसी देरी के चलते हैं सीधा वीडियो की तरफ। अब यहाँ पर बुद्धिज्म की ओरिजिनल बुक्स जो हैं वो संस्कृत भाषा में हैं, इसलिए फिल्म की शुरुआत में हमको संस्कृत वॉइस ओवर में इस लेजेंड के बारे में बताया जाता है। 2500 साल पहले नर्क का एक मॉन्स्टर धरती और नर्क के बीच एक डोर को खोलने की कोशिश करने लगा। तब भगवान बुद्ध ने उस राक्षस के सामने आकर उसकी दोनों आंखों को अलग अलग कर दिया, जिसमें कि उसकी सारी ताकत थी। ये दो आंखें थी, black eye and red eye, but ये दोनों ही आंखें भगवान बुद्ध के हाथों से छूटकर भागने लगी थी। भगवान बुद्ध ने ब्लैक आई को पकड़कर एक बॉक्स में डाल दिया एंड रेड आई भागने लगी। वो सात रातों तक सात लोगों को पजेस करके भागती रही, लेकिन आठवें दिन उस आंख को ये पता चला कि उसका भागना भी भगवान बुद्ध की ही एक माया थी, इसलिए वो आठवें दिन भगवान बुद्ध के सामने सरेंडर होने का नाटक करने लगा। लेटर ऑन भगवान बुद्ध ने उसे एक बॉक्स में बंद कर दिया। एक बॉक्स को ईस्ट में यानी कि कोरिया में एंड दूसरे को वेस्ट यानी कि इंडिया में छुपा दिया गया। अब कहानी साल 2005 में शुरू होती है एंड हम यहाँ पर एक आर्कियोलॉजिस्ट प्रोफेसर किम को राजस्थान के डेजर्ट में देखते हैं। उन्होंने यहाँ पर उस रेड आई के बॉक्स को ढूंढ निकाला था। उस बॉक्स के साथ में संस्कृत में लिखी हुई एक वार्निंग प्लेट भी थी। प्रोफेसर किम ये क्लेम करते हैं कि ये डायमंड सूत्रा का लेजेंड है। अब उस बॉक्स की कार्बन डेटिंग होती है जहां पर वो 2500 साल पुराना बॉक्स नहीं निकलता, बल्कि जो रिजल्ट्स थे वो उसको रिसेंटली बनाया गया बॉक्स कहते हैं। प्रोफेसर किम पर धोखाधड़ी का केस लगता है एंड मीडिया उसे धोखेबाज कहती है। प्रोफेसर किम इस चीज से काफी ज्यादा गुस्सा हो जाते हैं। वो मीडिया से सभी लोगों से बदला लेने का प्लान करते हैं एंड उनको पूरा यकीन था कि ये बिल्कुल असली है। अब साल है 2019, फुल लूनर एक्लिप्स का दिन है जहां पर चांद का कलर रेडिश था।
इसलिए ब्लड मून भी उसको कहा जाता है। लेजेंड के मुताबिक ब्लड मून के दिन ही रेड आई को जगाया जा सकता है। प्रोफेसर किम अब उस बॉक्स को खोलते हैं एंड उसमें एक छोटा सा पत्थर था। उस पर छह लोगों का वो ब्लड सैंपल डालते हैं एंड साथ ही साथ अपने हथेली को काट कर अपना खून भी उस पर डाल देते हैं। लेकिन यहाँ पर कुछ भी नहीं होता। अपनी लाइफ लॉन्ग थ्योरी को गलत मानकर अब वो सुसाइड करने लगते हैं, लेकिन तभी बॉक्स के अंदर हलचल होने लगती है। पत्थर अचानक से ही आई की शेप में कन्वर्ट होकर प्रोफेसर किम के सामने आ जाता है एंड लेटर ऑन उसको पजेस कर लेता है। अब कोरिया में ब्लैक आई की रक्षा सदियों से बुद्धिस्ट मॉन्क्स कर रहे थे। इसके लिए इनका एक डेडिकेटेड मोनेस्टरी भी था। यहाँ पर हम ओल्ड मॉन्क भंते जॉन को भी देखते हैं, जिन्हें अब रेड आई के जागने का आभास हो जाता है। यहाँ भंते का मतलब है सीनियर एंड रेस्पेक्टफुल मॉन्क। ये शब्द थेरावाड़ा ट्रेडिशन में ज्यादातर बोला जाता है। खैर, उनके पास ही एक ब्लैक आई का बॉक्स था। भंते जॉन की हेल्थ खराब थी तो वो कुछ ही दिन के मेहमान थे। अब यहाँ पर है डे वन एंड हम एक कंस्ट्रक्शन साइट पर ओलिवर नाम के आदमी को देखते हैं। ये एक एक्स मॉन्क था और भंते जॉन का शिष्य रह चुका था। मोनेस्टरी में ओलिवर का नाम भंते सियोनवा था। खैर, अब मोनेस्टरी में हम विलियम नाम के एक टीनेजर ट्रेनी मॉन्क को देखते हैं, जो कि दो साल से मौन व्रत पर था। भंते जॉन अब विलियम को बुलाकर अब उस लेजेंड के आगे की कहानी कहते हैं। भगवान बुद्ध ने दोनों आइस को अलग अलग प्लेसेस में दफनाकर अपने दो शिष्यों को कोरिया भेजा। एक वर्जिन शेमन था और दूसरा नामहीन मॉन्क। इनका काम ब्लैक आई को प्रोटेक्ट करना और रेड आई को रोकना था। लेजेंड के मुताबिक सदियों बाद ब्लड मून के दिन रेड आई फिर से आजाद हो जाएगी एंड उसको एक हेल्पर भी मदद करेगा। वो सात रात तक सात लोगों को पजेस करके फाइनली 8th night को ब्लैक आई से मिलेगा। अब रेड आई जाग चुकी है एंड हमको उसे रोकना होगा और सातों में से हमने किसी को भी मार दिया तो रेड एंड ब्लैक आई का मिलन नहीं हो पाएगा, यानी कि नर्क का डोर नहीं खुलेगा। अब भंते जॉन विलियम को ओलिवर को ढूंढकर उसे मोनेस्टरी में लाने के लिए कहते हैं। आगे एक दूसरे शहर के जंगल में हम एक शिकारी को देखते हैं जो कि खरगोश का शिकार करता है। तभी उसके शोल्डर पर हमें किसी का हाथ नजर आता है। अब डे सेकंड में हम जंगल के पास ही फोर सीजन्स नाम के एक होटल को देखते हैं। वहां पर हम ओलिविया नाम की एक लेडी को उसके बॉयफ्रेंड के साथ में रूम में देखते हैं। लेडी ये कहती है कि पिछले साल तक वो एक मेडिटेशन कैंप में जाया करती थी। वहां पर उसे free health checkup and attend करने के लिए पैसे मिलते थे। इस कैंप को कोई और नहीं बल्कि प्रोफेसर किम ही चला रहे थे, यानी कि उसी ने इस लेडी का ब्लड सैंपल निकाला था। उसने उसे अब रेड आई के ऊपर डाल दिया था। अब हम उस शिकारी को देखते हैं जो कि रेड आई से पजेस हो चुका था, यानी कि हम यहाँ पर यह अंदाजा लगा सकते हैं कि वो हाथ किसी और का नहीं बल्कि प्रोफेसर किम का था। वो लेडी के खून को सूंघते हुए उसके रूम पर आ जाता है एंड यहाँ पर प्रोफेसर किम का क्या हुआ उसके बारे में हमको आगे पता चलेगा।
खैर, मोनास्टरी में विलियम को सपने में भंते जॉन का एक विजन आता है। वो उसे ब्लैक आई का बॉक्स देकर उसे ओलिवर को देने के लिए कहते हैं। अगली सुबह विलियम को यह पता चलता है कि भंते जॉन गुजर गए हैं एंड उनके बाजू में वो ब्लैक बॉक्स था। अब तीसरे दिन police officer James and team Four Season hotel में आते हैं। वहाँ पर उस लेडी के बॉयफ्रेंड का खून हो गया था। लेडी का सारा सामान वहीं पर था एंड वो शिकारी आदमी की बॉडी भी वहीं पर थी जो कि एक ही रात में एकदम से सड़ गई थी एंड उससे तेज बदबू आ रही थी। उसका चेहरा सीसीटीवी पर कैद हुआ था, इसलिए पुलिस को मर्डर का शक उसी पर जाता है। बट वो लेडी यानी कि ओलिविया अभी मिसिंग थी। विलियम अब दूसरे मॉन्क से ओलिवर का एड्रेस लेता है एंड उस बॉक्स के साथ में उसे ढूँढने के लिए निकल जाता है। सियोनवा यानी कि ओलिवर को हम अकेले में एक कैंडल के सामने देखते हैं। उसे कई सारी आत्माओं की आवाज़ सुनाई दे रही थी। वो शेमन था एंड उसका काम आत्माओं को आफ्टर लाइफ में भेजना था। बट फॉर सम रीजन उसने वो काम छोड़ दिया था एंड उनको आफ्टर लाइफ में भेजने के लिए परेशान कर रही थी। फोर्थ डे पर विलियम ओलिवर को ढूंढते हुए उसके शहर में आता है, लेकिन रेलवे स्टेशन पर उसका बॉक्स वाला बैग चोरी हो जाता है। एंड यहाँ पर हम एक लड़की को उसके पास में देखते हैं जिसकी इंपॉर्टेंस हमको आगे पता चलेगी। खैर, अब ऑफिसर जेम्स को ओलिविया की बॉडी एक रेस्टोरेंट में मिलती है एंड वो भी उसी शिकारी की तरह एकदम सड़ गई थी। ऑफिसर जेम्स यहाँ पर कंफ्यूज हो जाता है एंड उसको अब ये सीरियल किलिंग्स लगने लगती हैं। वो फॉरेंसिक टीम को सारे एविडेंस ठीक से चेक करने के लिए कहता है। अब यहाँ पर हम लियाम नाम के एक दूसरे ऑफिसर को भी देखते हैं, जो कि पुलिस ऑफिसर जेम्स का पार्टनर हुआ करता था। लेकिन साल भर पहले एक एक्सीडेंट में उसने जेम्स की जान बचाई थी एंड वहाँ पर वो पानी में गिर गया था, जिस कारण से उसका पैर टूट गया था एंड उस एक्सीडेंट में उसके सर पर चोट भी आई थी। तब से वो सिर्फ़ डेस्क जॉब पर काम कर रहा था। अब यहाँ पर पुलिस चीफ को लियाम निकालना चाहते थे एज वहाँ पर काम करने के लिए वो फिट नहीं था। अब इस केस को देखकर लियाम एक वियर्ड आइडिया सजेस्ट करता है। कुछ दिन पहले दूसरे पुलिस स्टेशन पर ऐसा ही एक डिफ़िकल्ट केस आया था। तब लियाम के फ्रेंड ने वर्जिन शेमन नाम की एक फ़ेमस शेमन की मदद ली थी एंड तब वहाँ पर केस आसानी से सॉल्व हो गया था। वो यहाँ भी उसी शेमन की मदद लेने की बात करता है जिस पर ऑफिसर जेम्स उसको डांट देते हैं। विलियम ओलिवर से मिलकर उसे चिट्ठी में लिखकर ये कहता है कि भंते जॉन गुजर गए हैं। उन्होंने ये कहा है कि मॉन्स्टर भी जाग गया है। विलियम यहाँ पर अभी भी मौन व्रत पर था। अब आगे हमको एक डिलीवरी गाय एक टनल के पास में नज़र आता है जो कि स्कूटर को रोकते हुए दिखाई देता है। आधी रात को वहाँ पर एक लड़की खड़ी थी जिसे वो पहचान जाता है। ये दोनों उसी मेडिटेशन कैंप में गए थे जहाँ पर वो लेडी ओलिविया भी गई थी। वो लड़की यहाँ पर रेड आई से पजेस हो चुकी थी एंड वो उस डिलीवरी गाय को अपना नया शिकार बनाती है। बेसिकली ये सभी लोग रेड आई के लिए एक स्टेपिंग स्टोन थे। ये रेड आई लोगों को पजेस करते करते ब्लैक आई तक पहुँचना चाह रही थी। अब आगे हम उस डिलीवरी गाय को वर्जिन शेमन के घर के सामने देखते हैं, जहाँ पर एक लड़की उसे खून का एक सैंपल दिखाती है एंड ये वही लड़की है जिसने विलियम से बॉक्स चुरा लिया था।
अब ओलिवर को भी भंते जॉन का एक विजन आता है। विजन में वो ये कहते हैं कि मैं देख रहा हूँ कि तुम्हारे पीछे कई सारी आत्माएं हैं, तुम्हें उन्हें आगे भेजना होगा, यानी कि आफ्टर लाइफ में, एंड यही तुम्हारा कर्मा है। ओलिवर के पीछे हमको कई सारी आत्माएं दिखाई देती हैं, इम्प्लाइंग की आत्माएं उस पर नजर रखे हुए हैं। यहाँ पर भंते जॉन द वर्जिन शेमन को सेवन स्टेपिंग स्टोन कहते हैं और उसे मारने के लिए भी बोलते हैं। जैसा कि स्टार्टिंग में बताया गया था, किसी एक को भी मार दिया गया तो यहाँ पर उनका मिलन नहीं हो पाएगा, यानी कि दोनों आइस का। खैर अब डे फाइव आ जाता है एंड ओलिवर एक पुराने बैग निकालता है जिसके अंदर एक कुल्हाड़ी, एक माला, एक लेटर एंड एक खून लगी हुई शर्ट थी। वहां पर वर्जिन शेमन का एक फोटो एंड एड्रेस भी था। वो बेसिकली भंते जॉन की शिष्या ही थी। अब ओलिवर एंड विलियम उस एड्रेस पर जाते हैं। जाते टाइम ओलिवर विलियम के लिए नए बूट्स, खाना इत्यादि देते हैं। मोनेस्टरी के बाहर विलियम अकेला फर्स्ट टाइम आया था, इसलिए शहर को देखकर काफी खुश हो जाता है एंड खुशी के चक्कर में वो अपना मौन व्रत भूलकर ओलिवर को थैंक्स बोल देता है। दूसरी तरफ ऑफिसर जेम्स की टीम को उस लड़की की डेड बॉडी उसी टनल के पास में मिलती है। उसकी भी बॉडी एकदम सड़ गई थी। ओलिवर को उस एड्रेस पर शेमन नहीं मिलती एज वो दूसरे शहर में शिफ्ट हो गई थी, यानी कि उसी शहर में जहां पर ये सब किलिंग्स हो रहे थे। ये दोनों अब उसी शहर के लिए निकल पड़ते हैं। अब हम एक स्कूल गर्ल को वर्जिन शेमन के घर के सामने देखते हैं, जहां पर वो लड़की फिर से उसे खून का एक सैंपल देती है। इस बार हमें उसके बैकग्राउंड में एक और औरत दिखाई देती है जिसके बारे में हमको आगे पता चलेगा। अब ओलिवर को रेलवे स्टेशन पर एक मेमोरी हॉन्ट करती है। 20 साल पहले उसका एक कार में एक्सीडेंट हुआ था जिसमें उसकी वाइफ एंड बेटा मर गए थे। एक्सीडेंट करने वाली लेडी ने भी सुइसाइड कर लिया था। मरने से पहले उसने ओलिवर के लिए एक लेटर भी लिखा एंड विलियम उसी लेडी का बेटा था जो कि आगे मोनेस्टरी में पला बड़ा, इसलिए ओलिवर यहाँ उससे अच्छे से बात भी नहीं कर रहा था क्योंकि उसके मन में उसके लिए ग्रजेस थे। अब न्यूज के अंदर ये सीरियल किलिंग्स एक हॉट टॉपिक बन गया था जिसे अब ओलिवर देख लेता है। एक मैप में वो सभी मर्डर साइट को मार्क कर लेता है एंड उसका गेस था कि वर्जिन शेमन का घर इन्हीं किलिंग्स के नजदीक होना चाहिए। वो एंड विलियम अब स्प्लिट होकर घर को ढूंढने लगते हैं। ओलिवर टनल के पास आकर किलिंग साइट को देख रहा था जिसे अब ऑफिसर जेम्स भी देख लेता है। वो उससे आईडी मांगकर बैक ऑफिस में चेक करने के लिए कहता है। जब जेम्स उसे बैग दिखाने के लिए कहता है तब ओलिवर भागने लगता है। इन दोनों के बीच में फाइट होती है एंड मैप वहीं पर गिर जाता है। विलियम को वर्जिन शेमन का घर मिल गया था, तभी बारिश आने लगती है। विलियम अंदर जाकर बैठता है जहां पर वो लड़की उसको टी देती है। यहाँ पर हमें वो औरत भी दिखाई देती है। वर्जिन शेमन के घर से आते टाइम विलियम को स्कूल गर्ल दिखाई देती है एंड वो रेड आई से पजेस हो गई थी एंड रेड आई उसके चेहरे को फाड़ कर विलियम को देखती है। विलियम इसे देखकर डर जाता है एंड वहां से भागने लगता है। मीनवाइल पुलिस स्टेशन में लियाम जेम्स से ये कहता है कि ओलिवर मोनेस्टरी में एक टाइम पर एक एग्जॉर्सिस्ट हुआ करता था यानी कि इविल स्पिरिट्स को निकालने वाला। एक केस में उसने एक आदमी को पीट पीट कर एग्जॉर्सिज्म किया था। तब उस पर कोरियन बुद्धिस्ट एसोसिएशन ने केस डाल दिया था, एज वो ऑफिशियली रिकॉग्नाइज्ड नहीं था, क्योंकि उसे मॉन्क की पोजीशन उन्होंने नहीं दी थी। इसलिए वो कुछ साल तक फ्रॉड मॉन्क के केस में जेल में भी रहा था और अब कंस्ट्रक्शन वर्कर है, बट वो दो दिन से मिसिंग है। जेम्स को तभी उसके हाथों से गिरा हुआ मैप याद आता है, जिसे लेने वो लियाम के साथ में चला जाता है। खैर अब रास्ते में लियाम उसे वही वर्जिन शेमन का बनाया हुआ एक तावीज देता है, जिसे उसने अपने खून से बनवाया था। जेम्स ऐसी चीजों पर यकीन नहीं रखता था, बट लियाम के दबाव में वो उसको रख लेता है। अब उन्हें वहां पर वो मैप भी मिलता है। ये कंक्लूड करते हैं कि इस इलाके के मिसिंग लोग ही सीरियल किलर का अगला शिकार हैं। उन्हें पता चल जाता है कि एक हाई स्कूल गर्ल दो दिन से लापता है एंड वो पिछले साल भी ऐसे ही लापता हो गई थी, जहां पर वो बाद में एक मेडिटेशन कैंप में मिली। एंड वो मेडिटेशन कैंप किसका था? प्रोफेसर किम का। लेटर ऑन लियाम ये कहता है कि पास के ही पहाड़ पर एक और डेड बॉडी मिली है, जिसकी हालत भी इसी केस के बाकी विक्टिम्स की तरह है। वो अब स्टेशन जाकर उसकी फाइल देखने लगता है। विलियम ओलिवर के पास आकर उसे वर्जिन शेमन का एड्रेस देता है। जब उसे ये पता चलता है कि ओलिवर उसका खून करने वाला है तो वो इस बात से सहमत नहीं होता। वो फौरन वहां से भागकर शेमन को बचाने जाता है। जेम्स उसी इलाके में था तब उसे लियाम का फोन आता है। वो ये कहता है कि आज सुबह पहाड़ी पर किसी आदमी की बॉडी मिली है एंड वो प्रोफेसर किम की बॉडी है। जी हाँ, एंड वही साल 2016 से मेडिटेशन कैंप चला रहा था। हैरानी की बात यहाँ पर यह है कि जितने भी लोग मरे हैं वो सभी इस कैंप को अटेंड कर रहे थे। लियाम यहाँ पर शॉक में था as missing school girl and local virgin shaman भी उस लिस्ट में थी। यानी कि देखा जाए तो बेसिकली यहाँ पर इस रेड आई ने प्रोफेसर किम को सभी के ब्लड के लिए इस्तेमाल किया। उसके बाद उस रेड आई ने प्रोफेसर किम को पजेस किया एंड पजेस करने के बाद में फिर अगला शिकार हुआ वो शिकारी। एंड ये रेड आई जिस किसी के भी शरीर को छोड़ती है उसकी बॉडी खत्म हो जाती है एंड सड़ जाती है, मीनिंग कि वो आदमी मारा जाता है। सो बेसिकली ये रेड आई जो है वो पजेस हुए इंसान से उसकी एनर्जी को चुरा लेती है। जेम्स उससे शीमन का एड्रेस लेकर उसे भी वहां पर बुला लेता है। लेटर ऑन उसको फिर से ओलिवर दिखता है जिसके हाथ में कुल्हाड़ी थी। वो उसे ही फॉलो करने लगता है। ओलिवर शेमन के घर पर आता है एंड उसे वहां पर एक औरत एक कमरे के अंदर कैद दिखाई देती है। उसका चेहरा ढका हुआ था एंड जैसे ही वो उसको मारने जाता है ऑफिसर जेम्स उस पर अटैक कर देता है। इन दोनों के बीच में काफी फाइट होती है। तब वो पजेस हुई स्कूल गर्ल वहां पर आकर जेम्स को उठाकर फेंक देती है। उसे छूते ही उसका हाथ जल जाता है एज जेम्स के पास में एक तावीज था। जेम्स यहाँ पर बेहोश होकर गिर जाता है। स्कूल गर्ल ओलिवर से ये कहती है कि वो यहाँ से भाग गई है एंड वो स्कूल गर्ल भी अब वहां से चली जाती है। ओलिवर उसके पीछे कुल्हाड़ी लेकर भागता है एंड कुल्हाड़ी पर अपना खून लगाकर कुछ चैंटिंग करने लगता है। तभी उसको उसके पीछे पड़ी आत्माओं की आवाज सुनाई देती है। वो सभी अब उसे छोड़कर जा रहे थे एज वो ये कहते हैं कि ये मरेगा, अब ये हमें मुक्ति नहीं दिला सकता। ओलिवर को ये सुनकर थोड़ा सा शौक लगता है बट वो आगे बढ़ता रहता है एज उसे अपनी लाइफ की कोई भी चिंता नहीं थी।
लेटर ऑन स्कूल गर्ल भागते हुए लियाम से टकरा जाती है एंड टकराते ही वो उस पर हमला करती है, उसे काट कर उसे पजेस कर लेती है। ओलिवर तभी उसे कुल्हाड़ी से मारने आता है बट लियाम उसे उठाकर पटक देता है। उससे ये कहता है कि तुम यहाँ नहीं मरोगे, उसे मोनेस्टरी जाने के लिए कहता है। विलियम उस लड़की को भी ट्रेन से मोनेस्टरी ले जा रहा था। अब यहाँ पर आ जाता है डे सेवेंथ। ओलिवर को भंते जॉन का एक और विजन आता है, जहाँ पर वो ये कहते हैं कि मॉन्स्टर अब सेवन स्टोन पर है और मेरे मरने के बाद में अब तुम ही मोनेस्टरी के उत्तराधिकारी हो, यानी कि 8th night के दिन वो रेड आई तुम्हें पजेस करेगा एंड तुमसे नर्क का डोर खुलवाएगा, लेकिन तुम्हें उससे लड़ना होगा, उसे रोकना होगा। अगले दिन विलियम एंड लेडी मोनेस्टरी के पास में आते हैं। उनके आते ही मौसम खराब हो जाता है, अंधेरा छाने लगता है। विलियम उस लेडी को एक स्मॉल घर पर ठहराता है। पजेस हुआ लियाम भी अब मोनेस्टरी आकर मॉन्क्स को मारता है एंड भंते जॉन की बॉडी के सामने बैठकर हंसने लगता है। ऑफिसर जेम्स को स्कूल गर्ल की डेड बॉडी मिलती है एंड लियाम के भागने की फोटो सीसीटीवी में कैद हो गई थी। ओलिवर मोनेस्टरी पर उसी घर पर आता है जहां पर विलियम रुका हुआ था, बट स्ट्रेंजली वहां पर वो लेडी गायब थी। विलियम को समझ में नहीं आता कि आखिर वो कहां गायब हो गई। वहां पर ब्लैक आई का बॉक्स भी अपने आप आ गया था जिसे उस लड़की ने चुराया था। ऑफिसर जेम्स फिर से वर्जिन शेमन के घर पर जाता है और दोस्तों अब यहाँ पर खुलते हैं असली पत्ते। उस घर में एक औरत थी जो ये कहती है कि वही असली वर्जिन शेमन है एंड वो भी मेडिटेशन कैंप में गई थी एंड वहां जाकर उसने पहली बार साशा को देखा था, यानी कि वो लड़की जो विलियम के साथ में गई थी, यानी कि साशा एक भूत थी। जी हाँ, बचपन में उसने बहुत सारे अब्यूज सहे थे, वो सुइसाइडल थी। प्रोफेसर किम ने उसको एडॉप्ट करके उसकी एजुकेशन करवाई थी। जब सब लोग उसे धोखेबाज कहने लगे तब उसने साशा की हेल्प मांगी। रेड आई के टैबलेट में लिखा हुआ था कि उसे जगाने से पहले उसके लिए किसी लेडी को सेक्रीफाइस करना होगा एंड आगे वो लेडी गोस्ट बनकर मॉन्स्टर की सर्वेंट बनेगी एंड साशा ने तब जाकर सुसाइड किया एंड वो गोस्ट बन गई। सभी लोगों के माइंड को कंट्रोल करके उन्हें मेडिटेशन कैंप में वही लाती थी। शेमन आगे ये कहती है कि कुछ दिन पहले ऑफिसर लियाम उसके पास तावीज बनवाने आया था, तब मैंने उसका खून ले लिया। झूठ बोला कि ये तावीज के लिए है बट असल में वो रेड आई के लिए था। सेवन स्टेपिंग स्टोन मैं थी बट साशा ने मेरी पोजीशन को चेंज करके लियाम को सेवन स्टेपिंग स्टोन बना दिया। सभी छह लोगों ने सुइसाइड करने की कोशिश करी थी लेकिन उन्हें साशा ने बचा लिया। शीमन यहाँ रोते हुए ये कहती है कि मैंने ये सब सिर्फ अपने आप को बचाने के लिए किया है। वो ऑफिसर जेम्स को भी मोनेस्टरी जाने के लिए कहती है। मोनेस्टरी में ओलिवर लियाम के लिए एक ट्रैप रेडी करता है, अपने आसपास के एरिया को एक थ्रेड से कवर कर देता है एंड उसके बीच में आग लगा देता है। विलियम की जैकेट पर अपने खून से ओम का सिंबल भी लिखता है। अब 8th night को पोजेस हुआ लियाम ओलिवर के पास में आ जाता है। उसका ट्रैप चैंटिंग कुछ भी काम में नहीं आता। लियाम ये कहता है कि आठवां स्टेपिंग स्टोन वही होगा जो कि उत्तराधिकारी है। तुम मोनेस्टरी छोड़ चुके हो इसलिए तुम उत्तराधिकारी नहीं हो।
विलियम असली उत्तराधिकारी है, तुम्हारी लाइफ एक निराशा से बढ़कर और कुछ नहीं है। तभी लियाम उसको एक गन देता है सुसाइड करने के लिए। अब विलियम के सामने साशा आती है जो कि उसका जैकेट निकाल देती है एंड वो अब पजेस स्टेट में था। तभी ओलिवर लियाम पर गोली चला देता है एंड इससे गुस्से में वो अपने अंदर के सभी छह आत्माओं को ओलिवर पर अटैक करने के लिए भेज देता है। हम छह ब्लैक फिगर्स को देखते हैं जो कि चारों ओर से ओलिवर पर हमला कर रहे थे। तभी हमें भंते जॉन की बॉडी से ओम की साउंड सुनाई देने लगती है। वो चारों ओर से उन आत्माओं को भगा देती है। विलियम को पजेस स्टेट से बाहर भी निकाल देती है। विलियम अब भागने लगता है एंड कुछ दूर जाने के बाद में ऑफिसर जेम्स भी वहां पर आ जाता है। वो लियाम को पजेस स्टेट में देखकर डर जाता है। लियाम उसे उठाकर दूर फेंक देता है एंड अब वो सीधा विलियम की ओर बढ़ने लगता है। तभी फिर से ओलिवर उस पर गोली चलाता है। चैंटेड कुल्हाड़ी से भी मारने जाता है। ऑफिसर इस सबको देखकर ओलिवर पर भी गोली चला देता है एंड इस सब के शूट आउट में रेड आई विलियम को फाइनली पजेस कर लेती है। लियाम की बॉडी भी सड़ जाती है। लेटर ऑन पजेस हुआ विलियम जेम्स को उठाकर पेड़ पर मारता है एंड वहां पर वो मर जाता है। ओलिवर के पास में पजेस विलियम आता है जहां पर वो खुद को पजेस करने का ऑफर देता है। पजेस हुआ विलियम ब्लैक आई के बॉक्स को खोलता है एंड दोनों आईज यूनाइट हो जाते हैं। ऊपर आसमान में नर्क का डोर खुल जाता है। पजेस हुआ विलियम ओलिवर को एक आखिरी मौका देता है। कहता है कि इस बच्चे की माँ की वजह से ही तुम्हें पीड़ा का सामना करना पड़ा, तुम्हारे मन में इसके प्रति घृणा है, इस बच्चे को मार डालो एंड अपने आप को फ्री कर डालो। हम ओलिवर को एक विजन में देखते हैं जहां पर विलियम एक बच्चा था। ओलिवर उसका गला नहीं दबा पाता, वो अपनी पीड़ा को, दर्द को त्याग देता है। विलियम के ऊपर खून से सेक्रेड सिंबल लिखता है एंड लेटर ऑन असली दुनिया में पजेस विलियम को पकड़कर चैंटिंग करने लगता है, जिससे विलियम के ऊपर का सिंबल शाइन करने लगता है। अब ओलिवर यहाँ पर एक टाइम पर एग्जॉर्सिस्ट हुआ करता था, तो उसने ब्लैक आई को अपने अंदर फोर्सफुली ले लिया था। इससे विलियम पोजेशन से फ्री हो जाता है एंड लेटर ऑन वो चैंटेड कुल्हाड़ी से ओलिवर के सर पर वार करता है एज रेड आई वहीं पर थी। अब हम विलियम को राजस्थान इंडिया में देखते हैं। वो रेड आई को उसी के प्लेस में फिर से दफना देता है। साशा का गोस्ट भी उससे बंधा हुआ था जिसे वो फ्री कर देता है एंड शायद से आगे वो उसको आफ्टर लाइफ में भेज देगा और बूम, ये मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है। तो दोस्तों ये थी the eighth night movie की कहानी। टाइटल का मीनिंग यहाँ पर काफी डीप है। आठ रातों का यहाँ पर ये मतलब है कि आपके पास सिर्फ आठ रात है मॉन्स्टर को रोकने के लिए। यदि आप आठ को उल्टा करेंगे तो ये इन्फिनिटी बनेगा, मीनिंग कि ये मॉन्स्टर का जागना जो है वो अनंत काल तक चलता रहेगा। एंड यही बुद्धिस्ट मॉन्क्स का कर्मा है एंड फेट है। पच्चीस सौ साल पहले एक वर्जिन शेमन एंड एक नामहीन मॉन्क को इस काम के लिए चुना गया था। यहाँ पर विलियम वर्जिन था एंड ओलिवर अपना मॉन्क नेम सियोनवा त्याग कर ही नामहीन मॉन्क बना था।
एक सीन में Bhante John black eye and red eye का मतलब भी समझाते हैं। जब भी कोई इंसान चिंता में पड़ता है तब उसकी आंखें ब्लैक हो जाती हैं, मीनिंग कि उसको कुछ और नहीं दिखाई देता, सिर्फ अपनी प्रॉब्लम दिखाई देती है। वहीं पीड़ा से जूझ रहा इंसान गुस्से का शिकार होता है एंड वो अपनी पीड़ा को गुस्से से प्रकट करने लगता है, जो कि रेड आई का सिंबल है। यहाँ पर ब्लैक आई चिंता है एंड रेड आई पीड़ा है। जब इंसान के जीवन में चिंता एंड पीड़ा दोनों एक साथ आ जाए तो जिंदगी तबाह हो जाती है एंड उसी को यहाँ पर डीमन कहा गया है, यानी कि वो मॉन्स्टर। फिल्म इंसान को अपने कर्मों के बारे में भी कहती है, जैसे कि ओलिवर अपने मॉन्क वाले कर्मा से भागना चाह रहा था, बट वो भाग नहीं पाया। बुद्धिज्म के मुताबिक हर इंसान अपने कर्मों से भाग नहीं सकता। जीवन नश्वर है बट नश्वरता से कोई भी भाग नहीं सकता एंड यही कर्मा है। तो दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर देना, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए एंड अपना ओपिनियन भी comment ज़रूर करिए। आप में से काफ़ी सारे लोग वीडियो देखते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते, तो प्लीज़ इस बार सब्सक्राइब करके ज़रूर जाना। तो मैं आप सबको मिलता हूँ अगली वीडियो के साथ में, तब तक के लिए।